9 सितंबर 2021 के daily news analysis current affairs discussion में आपका स्वागत है। देखते हैं आज कौन कौन सी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। सॉरी थोड़ा सा देर हो गया है, कभी कभी हो जाता है ज़्यादा वीडियो बनाने के चक्कर में, हल्का फुल्का लेट, हल्का फुल्का तो नहीं, खैर तीन चार घंटे लेट है, बट ठीक है, प्लीज़ एडजस्ट करिए एक दो दिन। Centre hikes minimum support price for rabi crops. तो मिनिमम सपोर्ट प्राइस को सेंटर ने हाइक किया है अपकमिंग राबी सीजन के लिए। ओवरऑल जो वीट का MSP है पर क्विंटल, उसको कर दिया गया है 2015 रुपए। पिछले साल ये जो वीट का MSP था पर क्विंटल, ये था आपका एक हजार नौ सौ पचहत्तर रुपए प्रति क्विंटल, 1975। इसको 2% हाइक किया गया और 2015 रुपीज पर क्विंटल पहुंचा दिया गया। जब आप बोलोगे राबी क्रॉप्स का सीजन कब शुरू होता है सर, तो ये राबी क्रॉप को विंटर क्रॉप्स कहते हैं। अक्टूबर नवंबर के समय पे इनको सो किया जाता है, इनकी सीड्स लगाई जाती हैं और लगभग आप कह सकते हो फरवरी मार्च अप्रैल के लगभग पे इनको हार्वेस्ट किया जाता है। ठीक है भाई, MSP क्या है? तो ये गवर्नमेंट जिस दाम पे फार्मर से इन क्रॉप्स को खरीदती है इसको आप मिनिमम सपोर्ट प्राइस बोलते हो। इसके बारे में बहुत डिटेल में हमने रमेश सिंह में डिस्कशन किया है। मिनिमम सपोर्ट प्राइस क्या है कि भाई जितनी फार्मर की लागत लगी कम से कम उससे 50% ज्यादा का उसको रिटर्न मिले। अब हो सकता है कि मार्केट प्राइस मैकेनिज्म से इतना रिटर्न ना मिले, इसलिए मिनिमम सपोर्ट प्राइस यहाँ पे अनाउंस किया जाता है। अब मिनिमम सपोर्ट प्राइस की एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉलिटिकल वैल्यू हो गई है। सरकार चाह के भी मिनिमम सपोर्ट प्राइस नहीं हटा सकती। सरकार ने मिनिमम सपोर्ट प्राइस हटाए भी नहीं, कुछ फार्म बिल्स लेके आई जिसमें ऐसा लग रहा था कि MSP हट सकता था और उसके ऊपर कितना तगड़ा बवाल हो गया है ये आपको मालूम है। वो फार्म बिल्स इंप्लीमेंट तक नहीं करवा पाई सरकार। तो ओवरऑल एग्रीकल्चर से रिलेटेड ये जो मुद्दे हैं काफी सेंसिटिव है। फिर ऑयल सीड्स पल्सेस जैसे कि मस्टर्ड, सेफ्लावर और मसूर दाल। मसूर दाल पल्सर की कैटेगरी में आती है, सेफ्लावर और मस्टर्ड आता है ऑयल सीड्स की कैटेगरी में। इसका भी मिनिमम सपोर्ट प्राइस बढ़ा है। कितना बढ़ा है? लगभग 8% बढ़ा है। क्यों बढ़ाया गया है? क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन को इनकरेज करने के लिए। ये पूरा का पूरा डिसीजन किसने लिया है? Cabinet committee on economic affairs. देखिए किसी क्रॉप की कितनी MSP होगी इसको रिकमेंड करता है commission on agriculture cost and prices CACP, लेकिन फाइनल अप्रूवल देता है cabinet committee on economic affairs. कोई नई बात नहीं है, पहले भी आपको बता चुका हूं। अब ओवरऑल सेंटर ने यहाँ पे कुछ ऐसी बातें भी बोली जिससे वो दिखा रहे हैं कि वो बहुत प्रो किसान है। जैसे फॉर एग्जाम्पल ये जो अपकमिंग मार्केटिंग सीजन है राबी का 2022-23 का, इसके लिए वीट की MSP बोली है 2015 रुपया। सरकार का बोलना है कि एक्चुअली में वीट को उगाने में लगता है 1008 रुपए प्रति क्विंटल, बट हम दे रहे हैं 2015 रुपया, मतलब हम ऑलमोस्ट 100% का रिटर्न दे रहे हैं। फिर जो रेप सीड और मस्टर्ड जो ऑयल सीड्स है इसमें MSP इंक्रीज हो रहा है लगभग 8.6% का, मतलब लगभग 400 रुपए प्रति क्विंटल। और अब 5050 रुपए का MSP मिलेगा प्रति क्विंटल इन ऑयल सीड क्रॉप्स पे। यहाँ पे भी 100% का रिटर्न मिल रहा है ऑलमोस्ट फार्मर्स को, ऐसा केंद्र सरकार का बोलना है। मसूर दाल के ऊपर भी 400 रुपए प्रति क्विंटल का हाइक मिला है। लेंटिल्स के ऊपर भी 7.8% का हाइक मिला है और इसके चलते 79% एक्चुअली MSP for the lentil मतलब ये मसूर दाल की ही बात कर रहा है। तो मसूर दाल के ऊपर चार सौ रुपए प्रति क्विंटल का हाइक मिला है, तो इससे मसूर दाल का जो MSP है वो पिछले साल से 7.8 परसेंट हाई है और ओवरऑल फार्मर को मसूर दाल उगाने से 79 परसेंट के रिटर्न्स मिल सकते हैं on the cost of production. फिर चना और ग्राम का 2.5 परसेंट का MSP हाइक हुआ है, जिससे 74 परसेंट के रिटर्न्स मिल सकते हैं। रिटर्न्स का मतलब यह है कि सरकार एक मेथडोलॉजी के थ्रू ये डिसाइड करती है कि उस पर्टिकुलर क्रॉप को उगाने में कितना खर्चा हो रहा है और उसको उगाने में कितना खर्चा हुआ, फाइनली वो कितने में बिकी, तो जितना अमाउंट ज्यादा है वो रिटर्न हो गया। बट एक्चुअली में ये इतना रिटर्न होता नहीं है, क्योंकि सरकार ये जो डिसाइड करती है ना कि भाई इतना रुपया लगा उगाने में, जैसे सरकार ने यहाँ पे बोला कि भाई एक क्विंटल गेहूं उगाने में एक हजार आठ रुपया लगा, एक्चुअली में फार्मर्स का इससे बहुत ज्यादा पैसा लग जाता है ग्राउंड लेवल पे। ओके, तो भाई वीट और मस्टर्ड सीड के लिए हंड्रेड परसेंट का रिटर्न, लेंटिल्स के लिए सेवेंटी नाइन परसेंट का रिटर्न, ये जो मसूर दाल की हमने बात की, फिर ग्राम के लिए सेवेंटी फोर परसेंट का रिटर्न, बार्ले के लिए साठ percent return, safflower sixty percent, fifty percent return. तो ये सब सरकार यहाँ पे बता रही है। अब ओवरऑल एग्रीकल्चर के फील्ड में रिसेंटली क्या किया गया है, सबसे पहली बात तो ऑयल सीड्स के लिए काफी कुछ किया है सरकार ने। सरकार ने MSP को चेंज किया है और ऑयल सीड्स के फेवर में लेके आया है। वो ये रहा है कि ऑयल सीड्स हम लोग बहुत ज्यादा इंपोर्ट कर रहे हैं, तो उसके लिए ऑयल सीड्स पे स्पेशल फोकस दिया गया है, पल्सेस पे स्पेशल फोकस दिया गया है, कोर्स सीरियल जैसे कि मक्का, ज्वार, रागी, बाजरा, इन सब पे एक स्पेशल फोकस दिया गया है। अब तक MSP केवल दो क्रॉप्स के अराउंड घूमता था, गेहूं, चावल, वीट और राइस, लेकिन अब oil seeds, pulses, coarse cereals इनको भी लाया जा रहा है। तो overall MSP oil seeds, pulses, coarse cereals पे बढ़ा के आप क्या करोगे कि वो फार्मर जो पीछे पड़ा हुआ है गेहूं चावल के, वो दूसरी क्रॉप्स की तरफ भी जाएगा और इससे सप्लाई इंबैलेंस नहीं होगा। तो हर किसान जो वीट और राइस उगाता नजर आएगा वो दूसरी क्रॉप्स भी उगाएगा। ऑयल सीड्स के लिए एक national mission on edible oils oil palm भी शुरू किया गया है, N M E O O P। ये सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है, इसको रिसेंटली सरकार ने अनाउंस किया था। ग्यारह हजार चालीस करोड़ रुपए यहाँ पे, इलेवन थाउजेंड फोर्टी करोड़ सरकार यहाँ पे स्पेंड कर रही है for increasing the domestic production of edible oil और इंपोर्ट डिपेंडेंसी को कम करने के लिए। तो इस पर्टिकुलर स्कीम के अंदर N M E O O P के अंदर जो एरिया और प्रोडक्टिविटी है इस एडिबल ऑयल सेक्टर्स की वो बढ़ेगी, फार्मर्स की इनकम बढ़ेगी, एडिशनल एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगा। फिर यहाँ पे एक अम्ब्रेला स्कीम है, Pradhan Mantri Annadata Aay SanraksHan Abhiyan, PM-AASHA। इसको 2018 में अनाउंस किया गया था सरकार के द्वारा। ये प्रोवाइड करता है remunerative return to farmers for their produce. ये इस अम्ब्रेला स्कीम के अंदर तीन सब स्कीम्स हैं, एक है प्राइम प्राइस सपोर्ट स्कीम, एक है प्राइस डेफिशिएंसी पेमेंट स्कीम और एक है private procurement and stock scheme.
अब मैं आपको ये सब क्यों बता रहा हूँ, देखिए MSP के इंक्रीज होने के साथ साथ अब ऑब्वियसली बात MSP न्यूज में है, एग्रीकल्चर न्यूज में, तो अगर आपसे किसी क्वेश्चन में पूछ दिया जाता है कि एग्रीकल्चरल डाइवर्सिफिकेशन के लिए सरकार क्या कर रही है, एग्रीकल्चर में ओवरऑल हमारी इंपोर्ट डिपेंडेंसी कम हो, फार्मर्स को भी मदद मिले, तो सरकार क्या कर रही है, तो MSP बढ़ रही है। इसके साथ साथ आप National Mission on Edible Oils Oil Palm भी अपने आंसर में लिखेंगे, Pradhan Mantri Annadata Aay SanraksHan Abhiyan भी अपने आंसर में लिखेंगे। और जब इस प्रकार की स्कीम्स और इनकी बेसिक इंफॉर्मेशन अपने आंसर में लिखोगे ना, तो आपके नंबर बढ़ेंगे। PM-AASHA स्कीम की बात की जाए तो private procurement and stockist scheme, ये क्या बोलती है कि फूड ग्रेन्स के प्रोक्योरमेंट में प्राइवेट सेक्टर भी पार्टिसिपेट करेगा। तो प्राइवेट सेक्टर के पार्टिसिपेट करने से मार्केट में थोड़ा बहुत कह सकते हैं कंपटीशन आ सकता है, सरकार के ऊपर थोड़ा कम प्रेशर बनेगा, अच्छे दाम पे हो सकता है प्राइवेट सेक्टर इन किसानों का सामान खरीद ले। फिर एक चीज है प्राइस सपोर्ट स्कीम, तो department of agriculture and cooperation ये इंप्लीमेंट करता है प्राइस सपोर्ट स्कीम को for the procurement of oil seeds, pulses and cotton. ये प्रोक्योरमेंट होता है नाफेड के थ्रू। ओके, नाफेड के बारे में बेसिक जानकारी मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में बताओ। नाफेड एक सेंट्रल नोडल एजेंसी है, ये MSP पे बेसिकली प्रोक्योरमेंट करता है। जब भी दाम MSP के नीचे चले जाते हैं तो नाफेड उनको MSP पे प्रोक्योर करेगा। ये कहां लिखा हुआ है, तो ये लिखा हुआ है आपका प्राइस सपोर्ट स्कीम के अंदर। तो PM-AASHA के अंदर जो प्राइस सपोर्ट स्कीम है ये यही कर रही है कि ओवरऑल अगर ऑयल सीड्स, पल्सेस और कॉटन के दाम MSP के नीचे चले जाते हैं तो नाफेड इंटरवीन करेगा और MSP पे उन चीजों को खरीदेगा। और फिर है price deficiency payment scheme, under this farmers will be compensated for the difference between the MSP of their crops and actual market prices. मतलब मार्केट प्राइसेस अगर कम है, MSP ज्यादा है, तो उस केस में फार्मर्स का जितना नुकसान हो रहा है उसको भरपाई की जाएगी प्राइस डेफिशिएंसी पेमेंट। तो प्राइस डेफिशिएंसी पेमेंट स्कीम में सीधे फार्मर्स को पैसा दिया जाएगा। ओके, प्राइस सपोर्ट स्कीम में सीधे उनसे क्रॉप्स ही खरीद लिए जाएंगे और private procurement and stockist scheme में प्राइवेट सेक्टर आके प्रोक्योरमेंट कर सकता है। General studies paper two government policy and intervention news काम आएगी। ये न्यूज अब देखिए क्यों इंपॉर्टेंट हो जाती है, इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाती है। अभी रिसेंटली रमेश सिंह मैं आपको पढ़ा रहा था, रमेश सिंह में जाने 2014 की, 13 की, 15 की, 16 की स्कीमें दे रखी हैं। अब सब स्कीमें थोड़ा ना पढ़ोगे यार, लेकिन आपके लिए स्कीम्स कौन सी इंपॉर्टेंट है जो कि रिसेंटली आई, जैसे PM-AASHA स्कीम हो गई, NMEO-OP स्कीम हो गई, ये स्कीमें आपकी जुबान पर रटी होनी चाहिए क्योंकि ये पूछी जा सकती है, ये आपको रेलेवेंटली कोट करनी है। इंडिपेंडेंट इंडिया से लेकर अब तक कितनी स्कीमें हैं वो थोड़ा ना याद करोगे, समझ गए। तो ये इकोनॉमी के पर्सपेक्टिव से भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है। जितने भी गवर्नमेंटल स्कीम्स हैं वो इकोनॉमी पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट है। GS paper three, general studies paper two, sorry GS paper two, paper three में एक चीज आपको काम आएगी, गवर्नमेंट पॉलिसीज एंड इंटरवेंशन। आप बोलोगे sir GS paper three paper two मतलब पहला पेपर तो ऐसे का होता है ना, इसलिए।
तो ऐसे वाला चीज में काउंट नहीं होता है। नेक्स्ट बात करते हैं production linked incentive schemes for textile. आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन दोस्तों, अगर अब तक आपने इस वीडियो को शेयर नहीं किया है, इस चैनल को शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया कर दीजिए। ज्वाइन बटन दबा के आप हेल्प कर सकते हैं। ज्वाइन बटन हो सके तो जरूर दबाइए, आपके ज्वाइन बटन दबाने से स्पेसिफिकली हेल्प मिलती है। ओवरऑल हर चीज फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है, तो आप ज्वाइन बटन दबा के हेल्प कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए, हर चीज का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। फिर बात करते हैं कि taking a step towards the vision of Atmanirbhar Bharat, government has approved the PLI scheme for textiles for MMF apparel, MMF fabric and 10 segment products of technical textile. अभी ये क्या चीज है? सबसे पहले तो ये आपके दिमाग में आएगा कि भाई ये एमएमएफ टेक्सटाइल क्या है। तो एमएमएफ आप बोलते हो मैन मेड फाइबर, ठीक है ना, मैन मेड फाइबर को एमएमएफ कहा जाता है, अगर इससे कंफ्यूज हो रहे हो। प्रोडक्टिविटी लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम क्या है? तो प्रोडक्टिविटी लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम ये है कि डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स और फॉरेन इन्वेस्टर्स जो कि इंडिया के मार्केट में आके पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं, ओवरऑल कोई बिजनेस सेटअप कर रहे हैं और उस बिजनेस से प्रोडक्शन ज्यादा कर रहे हैं, तो प्रोडक्शन के हिसाब से उनको यहाँ पे ओवरऑल पैसा दिया जाएगा, इंसेंटिव दिया जाएगा सरकार के द्वारा PLI स्कीम के अंदर। सरकार ने अभी के लिए इस स्कीम को अलॉट किए हैं 10,683 करोड़ रुपीस। तो टेक्सटाइल सेक्टर में अब PLI भी आ चुका है। टेक्सटाइल सेक्टर में आरओडीटीपी तो आ ही चुका है, मतलब remission of duties and taxes on exported products. फिर एक आरओएससीटीएल भी आ चुका है टेक्सटाइल में, इसका क्या फुल फॉर्म है? तो ये है rebate of state and central taxes and levies scheme. तो इस प्रकार की इतनी सारी स्कीम मिल रही है आपकी टेक्सटाइल सेक्टर को, तो इससे होगा क्या? टेक्सटाइल सेक्टर को एक पुश मिलेगा, ओवरऑल टेक्सटाइल सेक्टर को कॉम्पिटेटिव प्राइसेस पे रॉ मटेरियल्स मिलेंगे, स्किल डेवलपमेंट किया जाएगा टेक्सटाइल सेक्टर में। PLI में स्पेसिफिकली किस प्रकार से सरकार इस स्कीम को इंप्लीमेंट कर रही है? तो PLI में वाली स्कीम में दो प्रकार के इन्वेस्टमेंट्स को एनविसेज किया गया है। ओके, दो प्रकार के इन्वेस्टमेंट्स कैसे? मतलब एक तो वो लोग जो कि ओवरऑल प्लांट मशीनरी और सिविल वर्क्स में 300 करोड़ रुपए तक इन्वेस्ट करने को तैयार है। याद रखिएगा इसमें लैंड और एडमिनिस्ट्रेटिव बिल्डिंग कॉस्ट इन्वॉल्व नहीं है। तो मान लो मैं बहुत अमीर आदमी हूं, मैंने टेक्सटाइल सेक्टर में एक फैक्ट्री खोली, तो उस फैक्ट्री को खोलने के लिए मैंने बिल्डिंग बनाई और लैंड को खरीदा, ये कॉस्ट को छोड़ के इसके अलावा अगर मैं प्लांट वगैरह में बाकी इंफ्रास्ट्रक्चर में 300 करोड़ रुपया खत्म करता हूं तो मैं PLI स्कीम के लिए एलिजिबल हो जाऊंगा। एक तो ये है। दूसरा टाइप PLI स्कीम में यह है कि जो आदमी 100 करोड़ इन्वेस्ट कर रहा है, तो एक तो 100 करोड़ इन्वेस्ट करने वाला, एक 300 करोड़ इन्वेस्ट करने वाला PLI स्कीम के लिए इंसेंटिव के लिए एलिजिबल हो जाएगा। कितना इंसेंटिव होगा वो तो अब उनके सब क्लासिफिकेशन के हिसाब से 100 करोड़ वाले को अलग इंसेंटिव दिया जाएगा, 300 करोड़ वाले को अलग इंसेंटिव दिया जाएगा। किस प्रकार से दिया जाएगा उसमें घुसने की जरूरत नहीं है, लेकिन इंसेंटिव तब मिलेगा जब इतने इन्वेस्टमेंट के बाद प्रोडक्शन बढ़ाई जाएगी। प्रोडक्टिविटी लिंक्ड इंसेंटिव है ये, जितना ज्यादा प्रोडक्शन करेंगी ये कंपनीज उतना ही ज्यादा उनको सरकार की तरफ से इन्वेस्टमेंट मिलेगा। तो पहली एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है कि आपने अपफ्रंट इन्वेस्टमेंट कितना किया, तो उसके लिए तो दो कैटेगरीज बना रखी हैं, 100 करोड़ और 300 करोड़, और बाद में आपने प्रोडक्शन कितना किया, तो प्रोडक्शन के हिसाब से ओवरऑल आपके इंसेंटिव्स तय होंगे और आपको पैसा रिलीज किया जाएगा सरकार के द्वारा। समझ गए? तो ये बात बताई जा रही है, मतलब ये जो स्कीम है ये ऑफर करती है इंसेंटिव्स ऑन इंक्रीमेंटल सेल, कितना एक्स्ट्रा बना के आप सेल कर रहे हो मार्केट पे, इसके ऊपर आपको इंसेंटिव मिलेगा, प्रोडक्टिविटी लिंक्ड इंसेंटिव। यहाँ पे प्रायोरिटी दी जाएगी एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स में इन्वेस्टमेंट के लिए, 3 tier towns, 4 tier towns, Gujarat, UP, Maharashtra, Tamil Nadu, Punjab, Andhra Pradesh, Telangana, Orissa जैसे स्टेट्स में ये स्कीम खासा मदद करेगी। यहाँ पे 19,000 करोड़ से ज्यादा का इन्वेस्टमेंट आ सकता है। ओवरऑल इसमें जो इंडस्ट्री सेटअप होंगी उनमें 3 लाख करोड़ तक का टर्नओवर आ सकता है, 7.5 लाख जॉब्स यहाँ पे क्रिएट हो सकती हैं। और ऑलरेडी टेक्सटाइल सेक्टर को पुश देने के लिए National Technical Textiles Mission भी यहाँ पे लाया गया है सरकार के द्वारा। अब यहाँ पे National Technical Textiles Mission, ये टेक्निकल टेक्सटाइल्स क्या होती हैं भाई? तो टेक्निकल टेक्सटाइल्स वो टेक्सटाइल्स होती हैं जिनको मैन्युफैक्चर किया जाता है primarily for their technical performance and functional properties, मतलब उनको एस्थेटिक और डेकोरेटिव कैरेक्टरिस्टिक के लिए। कई बार क्या होता है कि टेक्सटाइल में कपड़े के ऊपर बड़ी अच्छी अच्छी डिजाइनें बना के ओवरऑल उनको रंग बिरंगा बना के हमारे सोफे के ऊपर, टेबलों के ऊपर सजाया जाता है, उसलिए नहीं, किसी स्पेसिफिक पर्पसेस के लिए। तो मेडिकल टेक्नोलॉजी में तो मेडिटेक, उसी प्रकार से agrotech, build tech, cloth tech, geo tech, home tech, Indutech, mobile tech, Meditech, pro tech, sports tech, eco tech, pack tech. तो अलग-अलग टेक्निकल इंडस्ट्रीज में उन टेक्निकल रिक्वायरमेंट्स के हिसाब से जब कपड़ा टेक्सटाइल्स का बनाया जाता है जिसमें कुछ पर्टिकुलर परफॉर्मेंस की जरूरत है, कुछ पर्टिकुलर फंक्शनल प्रॉपर्टीज की जरूरत है, तो अभी मेडिकल सेक्टर में ओवरऑल डॉक्टर्स जो ग्लव्स पहनते हैं, जो ओवरऑल गाउन पहनते हैं, उन गाउन के अंदर एक पर्टिकुलर प्रॉपर्टी होती है कि जो जर्म्स है वो उसके अंदर नहीं जा सकते, ओवरऑल वो डॉक्टर्स को इन्फेक्शन से बचाते हैं। तो यहाँ पे उस कपड़े का ये टारगेट नहीं है कि वो सजाए चीजों को, उस कपड़े का एक स्पेसिफिक फंक्शनल टारगेट है। तो जब किसी फंक्शनल टेक्निकल पर्पसेस के लिए किसी टेक्सटाइल को बनाया जाता है तो उसको टेक्निकल टेक्सटाइल बोलते हैं, और इस प्रकार की टेक्सटाइल को National Technical Textiles Mission से बढ़ाने की कोशिश की जा रही है। कुछ और पॉइंट्स दिए गए हैं। ये जो National Technical Textiles Mission है वो 2020-21 में शुरू हुआ है, 4 साल तक चलेगा, 4 कंपोनेंट्स का। पहला कंपोनेंट है focus on research and development and innovation, 1000 crore का इसका आउटले है। रिसर्च होगी फाइबर लेवल पे भी और application based in geo, agro, medical, sports and mobile textiles. फिर बायोडिग्रेडेबल टेक्निकल टेक्सटाइल्स को ईजाद किया जाएगा। सेकंड कंपोनेंट है promotion and development of market for technical textiles, market को डेवलप करना। ओवरऑल जो डोमेस्टिक मार्केट है टेक्निकल टेक्सटाइल्स का 2024 तक, 2024 तक 40 से 50 बिलियन डॉलर्स पहुंच जाए, ये टारगेट है। तीसरा कंपोनेंट है कि भैया टेक्निकल टेक्सटाइल्स के एक्सपोर्ट को आप इंडिया में बढ़ाइए। तो ओवरऑल टारगेट ये है कि 2021-22 तक जो एक्सपोर्ट्स हैं टेक्निकल टेक्सटाइल का वो 14,000 करोड़ से 20,000 करोड़ तक पहुंच जाए और हर साल एक्सपोर्ट कम से कम 10% बढ़े टेक्निकल टेक्सटाइल्स के। और लास्ट कंपोनेंट एजुकेशन, ट्रेनिंग और स्किल डेवलपमेंट के ऊपर नेशनल टेक्निकल टेक्सटाइल मिशन में काम किया जाएगा। GS paper two government policies and intervention में न्यूज आपको काम आएगी। नेक्स्ट बात करते हैं SWACHH SURVEKSHAN GRAMEEN 2021। तो देखिए SWACHH SURVEKSHAN GRAMEEN 2021 लॉन्च किया जा रहा है अंडर स्वच्छ भारत मिशन फेज 2, 9 सितंबर 2021 को लॉन्च किया जा रहा है एज अ पार्ट ऑफ आजादी का अमृत महोत्सव। वैसे आज ही 9 सितंबर 2021 है, तो आजादी का अमृत महोत्सव पूरे साल की सेलिब्रेशंस हैं, 15 अगस्त 2022 को फाइनली खत्म होंगी। तो इस आजादी का अमृत महोत्सव के अंदर ये SWACHH SURVEKSHAN GRAMEEN लॉन्च किया जा रहा है, जिससे ये पता किया जाएगा कि जो ओडीएफ प्लस इंटरवेंशन किस प्रकार से परफॉर्म किया है कंट्री में, इसके रिजल्ट्स क्या। ओडीएफ मतलब ओपन डेफिकेशन फ्री, तो हमारे गांव को साफ बनाने के लिए टॉयलेट्स वगैरह बनाना, सेप्टिक टैंक बनाना, तो ओपन डेफिकेशन प्लस वाला जो प्रोग्राम है हमारा स्वच्छ भारत मिशन का, उसने कैसा परफॉर्म किया, उसमें क्या कमी है, उसको कैसे ठीक किया जा सकता है, ओवरऑल क्या रिजल्ट रहे हैं, इन सब चीजों को देखा जाएगा सर्वेक्षण 2021 में। ये सर्वेक्षण करवाया जाएगा 17,475 विलेजेस में, छह सौ अंठानवे डिस्ट्रिक्ट्स में, 698 डिस्ट्रिक्ट्स में। 87,250 पब्लिक प्लेसेस को कवर करेगा, schools, anganwadis, public health centres, हाट बाजार, रिलीजियस प्लेसेस। यहाँ पे 1,74,750 हाउस होल्ड्स का यहाँ पे इंटरव्यू होगा, जो कि अपना फीडबैक देंगे स्वच्छ भारत मिशन से रिलेटेड। ठीक है, सिटीजन्स को मोबिलाइज किया जाएगा सैनिटेशन रिलेटेड इश्यूज पे फीडबैक देने के लिए। एक आप कह सकते हो ऑनलाइन भी चीजों को वो सिंक्रोनाइज किया जाएगा। यही सब बातें यहाँ बताई जा रही हैं। तो कुल मिला के स्वच्छ सर्वेक्षण स्वच्छ भारत मिशन फेज 2 के अंदर लॉन्च किया जा रहा है। Overall open defecation free interventions किस तरीके से काम कर रहे हैं, ओवरऑल रिजल्ट्स यहाँ पे क्या निकल के आए, कितनी जगहों पे ये हो रहा है, ये सब आपने देख लिया। Department of drinking water and sanitation इसको करवा रहा है। पहले भी 2018 और 2019, 2018, 2019 में इस प्रकार के स्वच्छ सर्वेक्षण कराए जा चुके हैं। ठीक है भाई, ओवरऑल ये जो आपका SSG है 2021 का स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण, इसमें एलिमेंट्स क्या क्या होंगे अलग अलग। तो पहला एलिमेंट है direct observation of sanitation at public places, ये 30% इंपॉर्टेंस है। दूसरा citizens feedback using feedback from common citizens, key influencers at village level and from citizens online using a mobile app, ये 35% है। तीसरा service level progress for sanitation related measures, ये 35% है। ओपन डेफिकेशन फ्री की अगर परिभाषा देखा जाए अंडर स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण रूरल, तो क्या है भाई? Open defecation free is termination of faecal oral transmission. अब आप बोलोगे ये क्या चीज है सर, फैकल ओरल ट्रांसमिशन, जो ह्यूमंस के आप कह सकते हो कि वेस्ट प्रोडक्ट्स होते हैं, जैसे एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट्स होते हैं, तो जो ह्यूमंस के एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट्स होते हैं, पहले क्या है ओपन जाके खेत में ही आप कह सकते हो कराए, अब क्या है टॉयलेट्स में करते हैं, उनको ट्रांसमिट करना जरूरी है। क्योंकि अगर वो फेकल प्रोडक्ट्स, अगर वो एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट्स ह्यूमंस के बाहर पड़े हुए हैं, तो क्या होता है कि एनवायरनमेंट में लोग घूम रहे हैं, हम लोग घूम रहे हैं, वहीं पे फेकल प्रोडक्ट्स पड़े हुए हैं, तो उन फेकल प्रोडक्ट्स के ऊपर मक्खियां, इंसेक्ट्स वगैरह बैठते हैं, वो इंसेक्ट्स मक्खियां उस फेकल प्रोडक्ट्स की गंदगी को उड़ा के ले जाते हैं। उन फेकल प्रोडक्ट्स में आपकी शरीर की सारी गंदगियां, सारे पैथोजेंस होते हैं। और अगर वो ओपन एनवायरनमेंट में खड़े हुए हैं और उसी ओपन एनवायरनमेंट में आप कह सकते हो कि लोग घूम रहे हैं, तो फेकल ओरल ट्रांसमिशन हो जाएगा। बहुत सारी मक्खियां, इंसेक्ट्स वगैरह उस फेकल प्रोडक्ट में से गंदगी को, पैथोजेंस को, बीमारियों को उठा के हवा में लेके घूमेगी और जैसे तैसे करके वो बीमारी आपके ओरल मतलब माउथ तक पहुंच जाएगी। तो इसको बोला था फेकल ओरल ट्रांसमिशन। तो इसीलिए कहते हैं कि अगर हम ये फेकल अपने एक्सक्रीटरी प्रोजेक्ट्स को ठीक तरीके से डिस्पोज ऑफ कर देते हैं तो वो ओपन एनवायरनमेंट में एक्सपोज नहीं होंगे, तो फेकल ओरल ट्रांसमिशन बंद हो जाएगा। इसीलिए ओपन डेफिकेशन फ्री पे इतना ज्यादा फोकस किया जाता है। तो ओवरऑल इसी ओडीएफ के अंदर ये बोला गया कि भाई हर हाउस होल्ड, चाहे वो पब्लिक हाउस होल्ड हो चाहे कम्युनिटी इंस्टीट्यूशन हो, सेफ टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करेगा फेकल को डिस्पोज करने के लिए, सेप्टिक टैंक्स बनवाए जाएंगे, प्रॉपर टॉयलेट्स बनवाए जाएंगे, ठीक है। ओवरऑल इस सेफ डिस्पोजल में किसी भी प्रकार का सरफेस सॉइल का कंटेमिनेशन नहीं होगा, ग्राउंड वाटर और सरफेस वाटर का कंटेमिनेशन नहीं होगा। जो एक्सक्रीटा है that will not be accessible to flies and animals, जो कि फ्लाइज और एनिमल्स को एक्सेसिबल हुआ तो वो पैथोजेंस फैलाएंगे। ये सब बातें यहाँ पे बोली जा रही हैं। ओवरऑल मिनिस्ट्री ने एक 12 पैरामीटर्स की चेकलिस्ट भी इशू की है, जिसमें ग्राम पंचायत और विलेजेस को अपने ऑप्शंस भरने हैं। तो देखिए यहाँ पे कौन कौन से फैक्टर्स, 7 फैक्टर्स ऊपर दे रखे हैं, factors considered in household survey for, आप कह सकते हो ओडीएफ डिक्लेरेशन। तो ओडीएफ डिक्लेरेशन में देखिए अब गांव-गांव में जाके पूछा जाएगा कि आपके गांव में ये हुआ कि नहीं हुआ। तो एक तो हाउस होल्ड सर्वे होगी, हाउस होल्ड सर्वे में ये 7 सवाल पूछे जाएंगे, आपको दिख रहे हैं। फिर एक विलेज सर्वे होगा ओडीएफ डिक्लेरेशन का, जिसमें 8 से लेकर 12 सवाल तक पूछे जाएंगे। एक ODF for a village to be an ODF, अगर एक पूरा का पूरा विलेज ओपन डेफिकेशन फ्री मानना है तो जो हाउस होल्ड सर्वे के क्वेश्चन है उसमें कम से कम 1 टू 4 का आंसर येस होना चाहिए, और जो विलेज सर्वे के क्वेश्चन है उसमें 8 से 12 का आंसर येस होना चाहिए। अगर 1 से 4 का आंसर हाउस होल्ड सर्वे और 8 से 12 का आंसर विलेज सर्वे येस हो जाता है, तब आप कह सकते हो विलेज ओडीएफ फ्री है। तो ये वो 12 सवाल हैं जो कि लोगों से जाके पूछे जाते हैं, विलेजेस में जाके पूछे जाते हैं when it comes to ODF सर्वेक्षण। जीएस पेपर 2 में ये न्यूज आपको काम आएगी। फिर पॉपुलिस्ट पॉलिटिक्स का एक और एग्जाम्पल यहाँ पे दिख रहा है, झारखंड असेंबली लेके आई है, झारखंड की स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली लेके आई है Jharkhand state employment of local candidates in private sector bill.
मतलब कि झारखंड की जितनी भी प्राइवेट सेक्टर की जॉब्स हैं चालीस हजार रुपए प्रति महीने तक की, उसमें से 75% नौकरियाँ लोकल्स मतलब झारखंड के लोकल के लिए रिजर्व की जाएँगी। इस प्रकार के लॉ पहले आंध्र प्रदेश में भी आ चुके हैं, हरियाणा में भी आ चुके हैं, अब झारखंड में भी आ रहे हैं। पॉपुलिस्ट पॉलिटिक्स है, इसको काफी पहले क्रिटिसाइज भी किया गया है, एडिटोरियल में हमने इससे रिलेटेड आर्टिकल्स भी डिस्कस किए हैं। आंध्र प्रदेश पहला स्टेट था जिसने 2019 में इस प्रकार का एक बिल पास किया था, जहाँ पे 75% कोटा लोकल्स को दिया गया था। और जून 2021 में हरियाणा ने एक ऐसा बिल पास किया जहाँ पे 75% प्राइवेट सेक्टर जॉब्स लोकल्स के लिए रिजर्व की गई, जिनकी salary up to per month पचास हजार रुपए तक की है। इस पर्टिकुलर बिल के अंदर एक कमेटी बनाई जाएगी, ओके, जिसको एक डेजिग्नेटेड ऑफिसर लीड करेगा, जिसमें डेप्यूटी डेवलपमेंट कमिश्नर होगा, सर्कल ऑफिसर होगा, लोकल एमएलए होगा, और वो क्या करेंगे, they will supervise the employment procedure, directions issue करेंगे एम्प्लॉयर को। ओवरऑल इस पूरे के पूरे कोटा का सही तरीके से इंप्लीमेंटेशन हो, इस बात को इंश्योर करेंगे। जीएस पेपर 2 और जीएस पेपर 1 में चीज काम आएगी। Next news, women will be allowed to enter National Defence Academy. जो एडिशनल सॉलिसिटर जनरल हैं ऐश्वर्या भाटी जी, वो रिसेंटली, कल तो मैंने इसके ऊपर शॉर्ट भी बनाया, वो रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट में उन्होंने बोला कि भाई देखिए, हम मतलब सरकार अब वुमेन को National DEFENCE ACADEMY में अलाउ कर रही है। अभी कुछ दिन पहले ही क्या हुआ था कि सुप्रीम कोर्ट में एक पिटीशन फाइल हुई थी और ये बोला गया था कि भाई एनडीए के एग्जाम के अंदर केवल मेन अटेम्प्ट मतलब मेन अपीयर हो सकते हैं, वुमेन क्यों नहीं अपीयर हो सकती है। अगर वुमेन को परमानेंट कमीशन अलाउड है तो एनडीए के थ्रू भी अलाउड होना चाहिए। तो ऐसा क्यों हो रहा है कि भाई परमानेंट कमीशन वुमेन को एनडीए के थ्रू अलाउड नहीं है? तो सुप्रीम कोर्ट ने बोला ये तो वुमेन के फंडामेंटल राइट्स का वॉयलेशन है। तो उस समय पे तो केंद्र सरकार ने बोला भाई वॉयलेशन नहीं है, लेकिन अब केंद्र सरकार को Indian army, navy, air force सबको ये समझ में आ रहा है कि नहीं भाई आप वुमेन को अलाउ करो National DEFENCE ACADEMY के थ्रू। दुनिया भर की कंट्रीज, इसराइल, यूएस वगैरह में वुमेन को अलाउ किया गया है आर्म्ड फोर्सेस में। ठीक है भाई, तो अभी के लिए ये सबमिशन गया है केंद्र की सरकार की तरफ से सुप्रीम कोर्ट के पास। डिटेल्ड नियम कानून आना बाकी है। हालाँकि यहाँ पे ऐश्वर्या भाटी जी ने सुप्रीम कोर्ट से यह भी बोला है कि भाई इस बार का जो रिक्रूटमेंट साइकिल है वो स्टेटस को तरीके से हो जाने दीजिए, क्योंकि 5 नवंबर को पेपर है, ऑलरेडी सारा नोटिफिकेशन वगैरह निकल चुका है। अगले साल से जब भी एनडीए का नोटिफिकेशन होगा, प्रॉपर नियम कानून होंगे, कौन सी सीट्स कितनी और कहां कहां पे एडमिशन के लिए है, वुमेन when, मतलब एनडीए का डिटेल्ड नोटिफिकेशन अगले साल निकाला जाएगा, जिसमें बताया जाएगा कि हाँ भाई वुमेन एलिजिबल है। इस बार का जो नोटिफिकेशन निकल चुका है, इस रिक्रूटमेंट साइकिल को पूरा हो जाने दीजिए। ये ऐश्वर्या भाटी जी जो कि एडिशनल सॉलिसिटर जनरल है, ऐसा उन्होंने सुप्रीम कोर्ट से बोला। अब देखिए सुप्रीम कोर्ट यहाँ पे क्या बोलता है। अभी के लिए डिटेल्ड एफिडेविट 22 सितंबर को फाइल होगा।
तो एक अच्छा स्टेप है। ये जो सेक्स स्टीरियोटाइप है कि जो वुमेन्स हैं वो फिजियोलॉजिकल वीकर हैं, ये गलत है। देखिए अभी भी आर्मी के कॉम्बैट उसमें वुमेन अलाउड नहीं है, ठीक है। अभी भी आर्मी का ये बोलना है कि भाई अगर वुमेन कैप्चर हो जाती है एनिमी लाइंस के बिहाइंड तो उसके खिलाफ बहुत गलत हो सकता है। जब लाइन ऑफ कंट्रोल पे ओवरऑल रात में पोस्टिंग होती है तो बारह-बारह घंटे की ड्यूटी लगती है, दोनों तरफ से शेलिंग हो रही होती है, ओवरऑल बहुत इंटेंस माहौल होता है। अब बात देखिए ये है, एक जो बड़ा इशू है मुद्दा यहाँ पे कि वुमेन को कॉम्बैट स्ट्रीम्स में अलाउ करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। सबसे खास बात यहाँ पे यह है कि जब भी एक वुमेन सर्विस करने के लिए जा रही है तो उसको ये मालूम है कि इसके साइड इफेक्ट्स क्या हैं, इसके कंसिक्वेंसेस क्या हो सकते हैं। जैसे कि हमारे जो जवान हैं जो कि जाके हमारे लिए लड़ते हैं, कैप्टन विक्रम बत्रा, मनोज पांडे जैसे लोग हो गए, जब उन्होंने Indian आर्मी ज्वाइन की थी उनको ये पता था कि एक समय ऐसा आ सकता है जिस समय पे उनको देश के लिए मरना पड़ सकता है, देश की सेवा के लिए मरना पड़ सकता है, लेकिन वो तब भी जाते हैं। यही नोशन वुमेन के साथ है। जब वुमेन इस पर्टिकुलर स्ट्रीम को ज्वाइन करेंगी, जब वो आर्म्ड फोर्सेस को ज्वाइन करेंगी, तो उनको बहुत अच्छी तरीके से ये बात पता होगी कि आगे क्या हो सकता है, और फिर वो कंप्लेन नहीं कर सकती। If you are going for national security तो फिर आप अपने पर्सनल इंटरेस्ट को भूल जाओ, फिर स्टीरियोटाइप्स अपने दिमाग से निकाल दो। शायद यही सुप्रीम कोर्ट और बाकी जो भी वुमेन प्रो ऑर्गेनाइजेशन है वो ये कहने की कोशिश कर रहे हैं कि भाई देखिए स्टीरियोटाइप्स हटा दीजिए, जिस प्रकार से इन आदमी अपने देश के लिए जान दे सकते हैं उस प्रकार से औरतें भी अपने देश के लिए जान दे सकती हैं। और जब किसी औरत ने डिसाइड कर लिया कि हाँ भाई मेरी life is dedicated to the nation, मैं देश के लिए जान दूंगी, तो फिर in the line of duty उसके खिलाफ कुछ भी हो जाए उसके लिए उसे तैयार रहना चाहिए। समझ गए आप बात को? नेशनल सिक्योरिटी में तो देखिए ये होता ही है ओवरऑल, समझ गए? तो ये है पूरा का पूरा सीन यहाँ पे। National Defence Academy की बात की जाए तो एक joint defence service training institute है Indian आर्म्ड फोर्सेस की, जहां पे तीनों सर्विसेज के cadets Indian army, Indian navy, Indian air force training करते हैं। खड़कवासला पुणे में है। पहली ट्राई सर्विस एकेडमी है दुनिया की। तीन परमवीर चक्र रेसिपिएंट्स आपके एनडीए के हैं, बारह अशोक चक्र रेसिपिएंट्स एनडीए के हैं। आज तक सेवन ट्वेंटी सेवन सर्विस चीफ के स्टाफ एनडीए के हैं। अभी के लिए जो करंट चीफ ऑफ स्टाफ है आर्मी के, नेवी के, एयरफोर्स के, तीनों एनडीए के हैं। जनरल स्टडीज पेपर वन में ये चीज आपको काम आएगी। फिर यहाँ पे एक CEASEFIRE हुआ है NSCN Khaplang Niki group. आपने national socialist council of Nagaland Khaplang का सुना होगा नाम। अभी इस खापलांग में से एक Niki GROUP भी निकला है। आपको पता होना चाहिए नागालैंड की जो सोसाइटी है ना वो काफी फ्रैक्शियस है, और उस फ्रैक्शियस सोसाइटीज में कभी-कभी सब ग्रुपिंग भी हो जाती है। तो अभी के लिए केंद्र सरकार ने जो national socialist council of Nagaland Khaplang का Niki GROUP है, इसके साथ एक CEASEFIRE एग्रीमेंट साइन किया है एक साल का। तो इस आउटफिट के जो दो सौ कैडर्स है, तिरासी वेपन्स के साथ इन्होंने पीस प्रोसेस ज्वाइन कर लिया और अभी के लिए किसी भी प्रकार की इंसर्जेंसी में इन्वॉल्व नहीं होंगे। इस CEASEFIRE के जो ग्राउंड रूल्स हैं वो तय कर लिए गए हैं।
Ministry of home affairs Naga peace process को लीड कर रहा है। होम मिनिस्टर अमित शाह खुद इस प्रोसेस को ओवरसी कर रहे हैं। ओवरऑल यहाँ पे एक डिमांड और भी निकल के आ रही है कि जो नागालैंड के गवर्नर है आर एन रवि, जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट के इंटरल्यूकेटर हैं with respect to Nagaland issues, इनको भी हटाया जाए। ऐसा किसका बोलना है? ऐसा इसाक मुवैया फैक्शन का बोलना है NSCN के। मैं आपको बता दूं, national socialist council of Nagaland Khaplang वाला जो ग्रुप है उसको टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन डिक्लेयर करके रखा गया है। और ओवरऑल इसका जो निकी सब फैक्शन है, इस निकी सब फैक्शन के साथ CEASEFIRE हुआ है, यहाँ पे खापलांग के साथ CEASEFIRE नहीं हुआ। जो फैक्शन अलाउड है national socialist council of Nagaland Isak Muivah, इसकी आर एन रवि के साथ नहीं बन रही। तो अब देखिए कितने फैक्शंस निकल आए यहाँ पे। एक तो NSCN आईएम है, एक NSCN एनके है, एक NSCN आर है, एक NSCN के है खांगो। तो इतने सारे यहाँ पे NSCN फैक्शंस हैं, इन सबको मिला के चलना है ओवरऑल सरकार को। और सरकार इस डायरेक्शन में है। सरकार अलग अलग जो भी इंसर्जेंट ग्रुप्स हैं उनके साथ बातचीत कर रहे हैं, उनको बोल रहा है कि आप हथियार नीचे डालो, आप अपनी सरकार बनाओ, प्रॉपर तरीके से राज करो। ये क्या आप हथियारों की तरह गुंडे की तरह राज कर रहे हो? तो अब इन ग्रुप्स को भी ये बात समझ में आ रही है। अगस्त 2019 में सरकार ने एक अकॉर्ड साइन किया with the National Liberation Front of Tripura, Sabir Debbarma, जहां पे 88 कैडर्स ने 44 वेपन्स के साथ मेन स्ट्रीम को ज्वाइन किया त्रिपुरा में। फिर बोदो एग्रीमेंट साइन किया गया जनवरी 2020 में, जहां पे 2250 कैडर्स ऑफ इंसर्जेंट ग्रुप्स ने ज्वाइन किया national democratic front of Bodoland को। 43 वेपन्स को यहाँ पे सामने रखा गया, सरेंडर किया गया। 23 फरवरी को 1040 लीडर्स एंड कैडर्स को ने ज्वाइन किया कार्बी ग्रुप्स ऑफ आसाम को 338 वेपन्स के साथ। अभी रिसेंटली कार्बी एंगलोंग एग्रीमेंट भी साइन हुआ है 4 सितंबर को। और दिसंबर 2020 में जो Niki Sumi है, Niki Sumi is the founder of NSCN Khaplang Niki group, तो इसके साथ सरकार ने एक CEASEFIRE एग्रीमेंट साइन करने का डिसीजन लिया था। अच्छा, Niki Sumi के साथ जो आप कह सकते हो इन्वॉल्वमेंट है वो थोड़ा ट्रिकी है, क्योंकि ये NSCN खापलांग के साथ इन्वॉल्व रहे हैं। NSCN खापलांग म्यांमार से ऑपरेट करता था, एंटी इंडिया है, काफी हद तक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस को डिक्लेयर करके रखा गया है। और Niki Sumi को नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी ढूंढ रही है। चंडेल मणिपुर में 4 जून 2015 को एक आर्मी कॉन्वॉय, आर्मी कन्वॉय के ऊपर अटैक हुआ, हमारे 18 जवान शहीद हो गए इसमें। तो इसमें Niki Sumi को ढूंढा जा रहा है, जिसके ऊपर 10 लाख रुपए का इल्जाम है। ओवरऑल एनआईए ने इस केस के बेसिस पे लगभग 4.23 करोड़ के एसेट्स भी अटैच करवाए हैं इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट के द्वारा। लेकिन अब यहाँ पे चूंकि अलग-अलग नागा ग्रुप्स के साथ बातचीत करने की जरूरत है, तो हो सकता है Niki Sumi को पहले के टेररिस्ट अटैक में थोड़ी रियायत मिल जाए। तो सरकार बहुत तेजी से अलग-अलग ग्रुप्स के साथ CEASEFIRE एग्रीमेंट करवा रही है और जरूरी भी है ताकि आगे आने वाले समय में ओवरऑल नॉर्थ ईस्ट के इस पूरे रीजन में शांति आ सके। जीएस पेपर 3 में role of external state and non state actors in creating challenges to internal security में न्यूज काम आएगी। नेक्स्ट है 37% of sharks and rays threatened with extinction.
तो ये जो आप कह सकते हो अनाउंसमेंट है, ये International Union for Conservation of Nature की तरफ से आ रहा है। एक्चुअली में since 2014 world sharks and rays ये बहुत तेजी से डिक्लाइन हो रहे हैं और बहुत सारे हैं थ्रेटेंड विद EXTINCTION. ये एक नई रेड लिस्ट बोलती है जिसको अभी ग्लोबल कॉन्फ्रेंस पे रिलीज किया गया। 2021 में लगभग 37% of the world sharks and rays are in danger. ये 2014 में 33% था, अब 37% हो गया। अब ऐसा हुआ क्यों है? तो इनकी हंटिंग ज्यादा हो रही है, हैबिटेट लॉस है, क्लाइमेट चेंज हो रहा है, ये सब इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है। 1970 से लेके अब तक शार्क की पॉपुलेशन 71% घट चुकी है हमारे ओशंस में। आईयूसीएन की red list hundreds of species को हर साल एसेस करती है। 1,38,000 स्पेशीज जिसको ये आईयूसीएन ट्रैक करता है, इसमें से 38,000 आर थ्रेटेंड विद EXTINCTION. और इन सब चीजों के लिए वजह क्या है? Global warming, deforestation, habitat degradation, pollution और, और भी बहुत और प्रकार के थ्रेट्स हैं। ये सब बातें यहाँ पे बताई जा रही हैं। दुनिया की half of the bird of prey species ये डिक्लाइन कर रही हैं, 18 स्पेशीज क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, टेम्परेचर्स वार्म कर रहे हैं, आइस पिघल रही है। तो जो एम्परर पेंगुइन है, आपको पता है ना एंटार्क्टिका आर्कटिक में पेंगुइन पाई जाती हैं, तो ये 70% पेंगुइन्स खत्म हो जाएंगी 2050 तक, ऐसा बोला जा रहा है। दो हज़ार इक्कीस सौ तक 98% पेंगुइन्स खत्म हो जाएंगी। इंडिया में SHARKS की बात की जाए तो इंडिया में 160 स्पेशीज हैं SHARKS की, जिसमें से दस, 10 को लीगली प्रोटेक्ट किया गया है। They are listed under schedule 1 of wild life protection act 1972। Whale shark पहली स्पेशीज थी जिसको इंडिया में प्रोटेक्ट किया गया। Pondicherry shark is on the brink of extinction. Gangetic shark, fresh, fresh water estuarine sharks भी पाई जाती हैं। तो बहुत सारी SHARKS हैं यहाँ पे, spearhead tooth, fresh water, green shark, giant guitar fish काफी सारी खतरे में है। आप कह सकते हो 2016 में India was declared the second largest shark fishing nation in the world. Number 1 shark fishing कौन करता है? इंडोनेशिया। नंबर 2 पे कौन करता है? India. GS paper 3 biodiversity conservation में न्यूज आपको काम आएगी। So thank you for watching friends. ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ वीडियो को शेयर करिए। आप अपने कमेंट बॉक्स नीचे कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं कि मैं कैसे अपने वीडियोस के इस क्वालिटी को इंप्रूव करूं। थोड़ी वीडियो लेट हो गई उसके लिए सॉरी। हो सके तो ज्वाइन बटन दबाइए। Have a great day, good bye.